दोस्तो पावर रेंजर्स SPD पावर रेंजर्स फेंचाईजी का 13 सीजन है इसमें कुल मिलाकर 38 एपिसोड्स थे और मेरे खयान में ये पहुत से इंडियन बच्चों का सबसे पहला पावर रेंजर सीरीज था अब कहानी की शुरुबात साल 2025 के फ्यूचिरिस्टिक वर्ड में होती है जहां पर अर्थ ने इंटर गैलेक्टिक बींग्स यानि की एलियन के लिए अपने दरवाजे खोल दिये हैं अर्थ पर आकर हुमन रेस के साथ पीस पुली रह रहे होते हैं लेकिन ये शांती के वल कुछ देर के लिए ही टिकती है अर्थ पर पूरी तरह से कबजा करने के अपनी चाहत को लेकर ट्रू वियान नाम की एलियन स्पीसीज धर्ती पर हमला करने का प्लान बना रही होती है अब इस तरह के डेंजरस एलियन स्पीसीज से लड़ने के लिए पहरे से ही एक स्पेशल पुली स्पोर्स की टीम अर्थ के लोगों ने बनाई होती है उसका नाम स्पेस पैक्टरोल डेल्टा यानि की SPD होता है अब दोस्तो SPD के अंदर भी दो टाइब के मेन फोर्सेज होती थी तो दुरंत SPD A रेंजरस को उनके पास बेजा गया लेकिन मिस्टीरियस तरीके से हर एक A स्क्वैड का रेंजर गायब हो गया अब अर्थ को बचाने का पूरा जिम्मा B स्क्वैड के रेंजरस पर आ गया और इस B स्क्वैड के कमांडर थे अनुबिस क्रूगर जिसे हम डॉगी के नाम से भी जानते हैं अब दोस्तों SPD में भी पांच टाइप के रेंजरस होते हैं रेड रेंजर सबसे पहला होता है उसके बाद आता है ब्लू रेंजर फिर ग्रीन रेंजर फिर यलो रेंजर और सबसे अंत में पिंक रेंजर पोरी कहानी इनी पांचों रेंजर जो धर्ती को तबाह करना चाहते थे आज हम अपने पाँचों फेवरेट रेंजर्स की कहानी को देखेंगे तो बस बने रही है वीडियो मेंट तक मेरे साथ तो हलो गाईज मैं हुकाशिक और चलिए शुरू करते एक और नए एपिसोड को दोस्तो SPD फोर्स में सिटनी ड्रू को पिंक रेंजर का बैज दिया जाता है वो एक बहुत ही आउटगोइंग लड़की है जिसे फैशन बहुत पसंद है इसके साथ ही वो दुनिया भर में फेमस होना चाहती है अब शुरूआत में सिटनी SPD फोर्स को बिल्कुल भी जॉइन नहीं करना चाहती थी लेकिन उसके पिता जो खुद SPD में हाई रैंक्टिंग ओफिसर थे वो उसे एक रेंजर बनाने में सफल हो जाते हैं सिटनी याने की पिंक रेंजर के पास डेल्टा ब्लास्टर और डेल्टा मैक्स स्ट्राइकर का वेपन है इसके साथ ही उसके पास इनहेंज स्ट्रेंथ और एजिलेटी भी है सिटनी एक हाई लेवल जिमनास्ट भी है स्टोरी में आगे चलते चलते सिडनी अपने power ranger होने की duty और अपने famous होने की इच्छा के भीच पसी हुई दिखाई देती है उसके teammates अपने ranger होने की duty को बहुत seriously लेते थे लेकिन सिडनी इस चीज में बहुत struggle कर रही थी सिडनी एक अमीर फैमिली से बिलॉंग करती थी और से हमेशा से ही फैशन की दुनिया में जाने के लिए सपोर्ट किया गया था लेकिन आगे चलकर वो समझ जाती है कि उसका असली पैशन जस्टिस के लिए लड़ना और लोगों की मदद करना है अब धीरे धीरे उसे समझ में आने लगता है कि उसका रेंजर होना जादा इंपॉर्टेंट है सीरीज के फाइनल एपिसोड में सिडनी को बहुत बड़ा शौक लगता है जब उसे ये पता चलता है कि उसके पिता भी में विलेन के साथ काम कर रहे थे अब अब अंत में वो अपने रेंजर्स के ड्यूटी को चुंती है और अपने पिता को गरफतार करवा देती है अब मुझे सिडनी का कारेक्टर बेहदी अच्छा लगा था एस्पीडी फोर्स को जॉइन करने के बाद उसने अपना ट्रू पैशन रियलाईज किया और अंत में अपने पिता की मदद करने के जगा उनके खिलाफ खड़े रहने का फैसला भी किया दोस्तो यलो रेंजर का रोल एलिजाबेट डेलगाडो नाम का करेक्टर प्ले करती थी एलिजाबेट एक बेहदी टफ लड़की है जो अपनी जिन्दगी चोरी और दूसरे क्राइम्स करके निकाल रही होती है एक दिन उसे स्पीडी की फोर्स चोरी करते वे पकड़ लेती है लेकिन उसके मार्शल आर्ट स्किल्स देखकर वो बेहदी इंप्रेस होते हैं उसे यदो इंजर का रोल दे रहेते हैं अब यदो इंजर के पास डेल्टा ब्लास्टर और डेल्टा मैक्स स्ट्राइकर का वेपन है इसके साथ ही वो close combat में भी माहिर होती है स्टोरी में एलिजाबेट अपने आपको SPD रेंजर्स के बीच बहुत आउट आफ प्लेस समझती है उसके साथ ही हमेशा से अच्छे लोग रहे हैं जो क्रिमिनल्स को पकड़ते आए हैं महीं दूसरी दरफ एलिजाबेट ने केवल क्रिमिनल लाइफ ही देखी है एलिजाबेट की बैक स्टोरी में ये रिवील किया जाता है कि उसके क्रिमिनल एक्टिविटी की वजह से उसका एक खास दोस्त मर जाता है इस गिल्ट को लेकर वो और अच्छी रेंजर बनने की कोशिश करती है अंत में वो अपने यूनिक टैलेंट को अपनाती है और स्पीडी फोर्स के एक वैल्यूबल टीम मेंबर के रूप में सामने आती है दोस्तों स्पीडी फोर्स के ग्रीन रेंजर का रोल ब्रीज कैटसन प्ले करता है ये एक फ़नी और इंटिलिजन्ट कैरेक्टर है अब उसके पास एक बहुत ही यूनिक अबिलिटी है जिसमें वो फ्यूचर में होने वाले डेंजर का अनुमान लगा सकता है उसके इन स्किल्स और टैलेंट को कमांडर क्रूगर ने देखा और उसे ग्रीन रेंजर के रूप में अपॉइंट कर लिया अब स्टोरी में हमें उसकी फ्यूचर देखने की यूनिक अबिलिटी के बारे भी पता चलता है इस स्किल्स के वजह से उसके साथी टीममेट्स उसे बहुत ही अजीब समझते हैं और हर बार उसके फ्यूचर प्रेडिक्शन्स पर यकीन नहीं करते अब धीरे धीरे ब्रिज अपने पावर्स को और अच्छे से समझने लगता है और उसे लोगों की मदद करने के लिए यूज करने लगता है अब सीरीज के फाइनल एपिसोड में हमें ये पता चलता है कि ब्रिज को असल में ब्रेन ट्यूमर है इसी बज़ा से उसका ब्रेन फ्यूचर के चीज़े देख पा रहा था ब्रेन ट्यूमर के साथ वो ज़्यादा दिन तक जिन्दा नहीं रह सकता था लेकिन अगर उसने उपरेशन करवाया तो उसकी ये पावर्स जा भी सकती थी लेकिन अंत में वो उपरेशन करवा लेता है और उसकी पावर्स भी नहीं जाती दोस्तों ब्लू रेंजर का रोल एस्पीडी फोर्स में स्काई टेट को दिया गया है सकाई एक डिसिप्लेंड और सीरियस आदमी है जो अपने पावर रेंजर्स की जॉब को सीरियसली लेता है अब सकाई की पूरी फैमिली एस्पीडी रेंजर्स की है इसलिए उसके उपर एक अच्छे आफिसर बनने की रिस्पॉंसिबिलिटी होती है अब शुरुवात में कमांडर क्रूगर सकाई को रेड रेंजर के रूप में पॉइंट करते हैं जो की टीम का लीडर होता है लेकिन जब वो रूस को फॉलो नहीं करता और अपने मनमुताबिक काम करने लगता है तो उसे डीमोट करके ब्लू रेंजर बना दिया जाता है और दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं अब सकाई की बैक स्टोरी में हमें ये बता चलता है कि उसके पिता सकाई के प्रती बहुत हाई एक्सपेक्टेशन रखते हैं और सकाई का मकसद भी अपने पिता को प्राउड फिल करवाना था और ये भी रिवील होता है कि मिशन के दोरान स्काई ने अपने टीम मेट को पीशे छोड़ कर खुद की जान बचाई थी ये ड्रामा और गिल्ट उसे कोई भी फैसला लेने से पहले हजार बार सोचने के लिए मजबूर कर देता है अंत में वो अपने डर पर काबू पा लेता है और एक एफेक्टिव रेंजर के रूप में सामने आता है सीरीज के फाइनल एपिसोड में स्काई उस विलेन से मिलता है जिसकी वज़ा से उसे अपने दोस्त को छोड़ना पड़ा था अब अपने दोस्तों के मदद से वो अपने गुस्से पर काबू कर पाता है और विलन को अरा देता है स्काई जो शुरूआत में अपने टीम मेट्स पर भरोसा नहीं कर पा राता अंत में उन सबका सबसे अच्छा दोस्त बन जाता है नमबर फाइव रेड रेंजर दोस्तो रेड रेंजर यानि कि SPD फोर्स के टीम लीडर का रोल जैक लैंडर्स निभाता है जैक एक स्ट्रीट स्मार्ट जीनियस है जो क्रीमिनल बैक्राउंड से बिलॉंग करता है अलिजावेट के साथ जैक को भी SPD फोर्स चोरी करते वे पकड़ लेती है लेकिन उसके स्किल्स को देखकर उसे रेड रेंजर के रोल पर अपॉइंट किया जाता है अब देखो शुरुवात में वो पावर रेंजर नहीं बनना चाता था लेकिन बाद में जैक ये देखता है कि रेंजर बनकर वो अपने पास्ट में किये के गलतियों को सुधार सकता है रेड रेंजर के पास इन्हेंज स्ट्रेंथ, स्पीड और एजलिटी है उसका प्राइमर हतियार डेल्टा ब्लास्टर है जो की एक हाई टेक फायर आर्म है वो अपने हतियार को एक तलवार में भी कनवर्ट कर सकता है अब जैक की स्टोरी में ये रिवील किया जाता है कि वो कैसे अपने क्रिमिनल बैक्राउंड से निकल कर हीरो के रूप में उपर आता है अब जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया जैक और ब्लू रेंजर सकाई के बीच का रिलेशनसिप बहुत ही खराब होता है लेकिन अंत में सकाई जैक के लीडर्सिप स्किल्स को पहचानता है और उसे अपने क्लोज फ्रेंड्स की लिस्ट में शामिल कर लेता है जैक इतना अच्छा लीडर इसलिए है क्योंकि वो अपने दोस्तों को बचाने के लिए कोई भी रिस्क लेने को तयार हो जाता है अब दोस्तों जैक का करेक्टर एक क्रिमिनल से रिस्पॉंसबल हीरो और लीडर में बहुत अच्छे से कनवर्ड होता है